तो हाय दोस्तों, मेरा नाम है नितिन और आपका स्वागत है मेरे चैनल NITEENS PEDIA पे। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है कि how to find out inverse of three by three matrix. तो हम आज देखेंगे कि थ्री बाई थ्री मैट्रिक्स का इनवर्स बहुत ही कम टाइम में, मतलब एक से लेकर डेढ़ मिनट में कैसे फाइंड आउट करें। तो हमारे पास एग्जाम्पल के तौर पर एक मैट्रिक्स है one zero minus one A करके। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, इसका डिटर्मिनेंट फाइंड आउट करेंगे। अब अगर इसका डिटर्मिनेंट फाइंड आउट करना है तो क्या करेंगे, वन मल्टीप्लाइड बाय वन को होल्ड करेंगे, one into two two minus minus one into three minus three, मतलब ये माइनस थ्री और ये बाहर का माइनस क्या हो जाएगा, प्लस थ्री माइनस ये एलिमेंट कौन सा है, जीरो मल्टीप्लाइड बाय ये एलिमेंट ये छोड़ के two into two four minus one minus one multiplied by two मतलब माइनस टू, तो ए हो जाएगा प्लस टू प्लस ये क्या है माइनस वन और माइनस वन को मल्टीप्लाई करेंगे, ए छोड़ दिया ए छोड़ दिया, two into three six minus two, six minus two. अब two plus three five, five multiplied by one five. अब जीरो को अगर इससे मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स से तो क्या आ जाएगा, जीरो ही आ जाएगा। और ये सिक्स में से अगर टू गया तो फोर, और four multiplied by minus one मतलब माइनस फोर, तुम्हारा डिटर्मिनेंट कितना आ जाएगा, फाइव माइनस फोर वन। तो हमारा तो डिटर्मिनेंट अब आ गया। अब हमको निकालना क्या है, ए इनवर्स। तो ए इनवर्स निकालने के लिए हमारे पास एक इंपॉर्टेंट फार्मूला है जो आपको सिर्फ याद रखना है, one upon determinant of A multiplied by adjoint of A. ठीक है, अब आपने डिटर्मिनेंट तो निकाल लिया, अब आपको निकालना है एडजॉइंट। अब एडजॉइंट निकालते कैसे है मैं आपको बताऊंगा। अब एडजॉइंट होता है कोफैक्टर मैट्रिक्स का ट्रांसपोज, मतलब इस मैट्रिक्स का जब हम कोफैक्टर मैट्रिक्स निकालेंगे और उसका ट्रांसपोज करेंगे तब आपको एडजॉइंट ऑफ ए मिलेगा। अब मैं आपको बताऊंगा कि कोफैक्टर मैट्रिक्स बहुत ही कम समय में, बहुत ही कम टाइम में हम कैसे फाइंड आउट कर सके ताकि हमारा इनवर्स जल्दी से जल्दी आ जाए। अब कोफैक्टर मैट्रिक्स फाइंड आउट करने के लिए आपको करना क्या है, एक थ्री बाई थ्री का कॉलम निकाल देने हैं इसे दो करके ब्रैकेट। अब सबसे पहला एलिमेंट वन है, वन का ए कॉलम छोड़ दो, ए रो छोड़ दे। अब ये चार एलिमेंट बचे जिसको हम माइनर मैट्रिक्स बोलते हैं, तो उनका माइनर का डिटरमिनेंट लेना, मतलब इसको इसको छोड़ के one multiplied by two two minus minus one multiplied by three plus three, तो टू प्लस थ्री फाइव यहाँ पे आ जाएगा। अब इस जीरो को पकड़ा, इस ए, इस कॉलम को छोड़ दिया, इस रो को छोड़ दिया, two multiplied by two four minus two multiplied by minus one minus two, तो मतलब four minus two plus two हो जाएंगे और ये हो जाएगा छः आपका। अब इस एलिमेंट को पकड़ा, ये कॉलम छोड़ दिया, ये रो छोड़ दिया, अब बचे ये माइनर, तो two multiplied by three six minus two multiplied by one two, तो मतलब सिक्स माइनस टू हो जाएंगे आपके फोर। इसी प्रकार आपको इन छः एलिमेंट के बारे में भी करना है, मतलब अगर टू को टू को हमने होल्ड किया तो ए कॉलम छोड़ दिया, ए रो छोड़ दिया, अब zero minus one three two बचा, तो zero multiplied by two zero minus three multiplied by minus one minus three और minus three plus three three हो जाएगा, तो आपका एक हो जाएगा थ्री। अगर आपने वन को होल्ड किया तो ये पूरा कॉलम और पूरी रो हाइड करने की, और one into two two minus two into minus one तो वो प्लस हो जाएगा, तो ये आ जाएगा फोर। तो इस प्रकार अगर आपने माइनस वन टू थ्री और टू को भी किया तो आपका जो मैट्रिक्स है आपको मिलेगा three four one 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 one. अब देखो अगर आपने ये इसको लिया, इसको छोड़ दिया, इसको छोड़ दिया, अब चार एलिमेंट बचे, zero into minus one zero minus one into minus one plus one हो जाएगा, मल्टीप्लाई अगर माइनस से किया तो, तो ये प्लस वन। अगर इसको लिया, इसको छोड़ दिया, इसको छोड़ दिया, one into minus one minus one, two into minus one minus one minus two, मतलब ये बाहर आ जाएगा और प्लस टू होके वन हो जाएगा। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो को हमको जो को फैक्टर मैट्रिक्स है वो मिल गया। अब हमको क्या चाहिए, को फैक्टर मैट्रिक्स का ट्रांसपोज। लेकिन इससे पहले सबसे ज़रूरी बात हमको करनी है इनके साइन चेंज करवाने, ठीक है। तो साइन चेंज करवाने के वास्ते ये जो चार एलिमेंट होते हैं एक क्वाड्रिलेटरल की तरह, इनकी साइन चेंज करना, मतलब अगर माइनस हुए तो प्लस करना, प्लस हुए तो माइनस करना। अभी सबके सब क्या है, प्लस है, तो इसको माइनस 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 माइनस, ये इंपॉर्टेंट स्टेप है जो आपको करनी है। अभी आपको मिल गया है ए मैट्रिक्स। अब अभी आपको ए मैट्रिक्स मिलने के बाद क्या करेंगे आप, आप एडजॉइंट निकालेंगे। अब एडजॉइंट मतलब कोफैक्टर मैट्रिक्स का ट्रांसपोज जो हमने ये किया है, तो क्या करेंगे, इसका ट्रांसपोज करेंगे। अब इसका ट्रांसपोज मतलब फाइव, मतलब ट्रांसपोज मतलब क्या, row is transfer into the column and column is transfer into the row. अब फाइव माइनस थ्री वन एक कॉलम है, ये रो में कन्वर्ट हो जाएगा, मतलब five minus three one minus six four minus one four minus one one. तो ये आ गया आपका एडजॉइंट। और अगर आपको इसका इन्वर्स निकालना है तो क्या करेंगे अपन, जो मैंने आपको बताया, one upon determinant of A multiplied by adjoint of A. So A inverse is equal to one upon, अब हमारा जो डिटर्मिनेंट है वो क्या आया था, हमारा डिटर्मिनेंट आया था one, so one upon determinant आएगा one multiplied by A matrix as it is, five minus three one minus six four minus one four minus one one. तो दोस्तों ऐसे करके आप बहुत ही कम समय में A inverse three by three matrix का निकाल सकते हैं। तो उम्मीद है दोस्तों कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगर आपको कोई भी क्यूरी हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन कीजिएगा। दोस्तों वीडियो देखने के लिए thank you so much.